इनको सुनने के लिए बढ़ चुके हैं और आशा करता हूं कि आज का वचन जब हमारे सामने रखा जारा है और परमेशर जब हमसे बाते करता है तो हम उस वचन को ग्रहण कर सके हैं और वचन के वचन को हम अपने हिद्दे में जगा दे और परमेशर के वचन को पूरा करने क लिए अपनी सारी सामत को लगाने पाए आए इसके पहले कि हम बचन में जाए एक छोटी सी प्रात्म कर ले धन्यवाद पिता परमेश्य मेरे प्रभू प्रभू आपने पिता परमेश्य प्रभू हमें बनाया मेरे प्रभू कि हम पिता परमेश्य प्रभू तेरे समान बनने प्रभू, प्रभू हम तरह धन्यवाद करते हैं, मेरे प्रभू की संसार में आप हमें हर बातों सुरक्ष करते हैं, प्रभू, आप हर एक बातों को पिता परमेश्र प्रभू, हम से पिता परमेश्र प्रभू, नहीं चुपाया, मेरे पिता परंतर प्रभू, आपने हर एक ब बच्छन प्रभू हमें निरंतर सिखाता है मेरे पिता परमेश्व मेरे प्रभू हम तरह धनिवाद करते हैं मेरे प्रभू हम प्रात्ना करते हैं मेरे पिता प्रभू कि पिता परमेश्व मेरे प्रभू हम तेरे जैसे बने पिता परमेश्व मेरे प्रभू और पिता परमेश करते हैं प्रभीस वच्चन को पिता पर में आपके हाथ में सौता हूँ पिता पृत्त मैं डियो और युद गर आज का जो वच्छन है वो पाया जाता है लुक का उसका 21 वाद गया है और वो 34 से 37 तक हम इसको आज मनन करेंगे और हम देखते हैं कि जो तीम क्योंकि हम जानते हैं कि मति मर्कुस और लूका एक ऐसा ध्याए है ऐसे चैप्टर्स जो continue issue massage के बारे में बोलते हैं और issue massage हमें इस parable को जो अपके सामने भी है उसमें हम देखते हैं कि लिखा गया उन बातों को और मैंने बाया कि जो तीनों उसमें अलग-अलग बाते लिखी गई है उनको उनका जो पॉइंट है वो एक है लेकिन जो बाते हैं वो तीनों में अलग-अलग पाई जाती है और मैं विशेश चाहूंगा कि हम लुका के हम समझें कि परमेशर और ईश्यमस्धी हमारे जिएवन में है हमारे हमसे चाहते हैं और जब हम जब इसको आप जब इसको पढ़ते हो तो मैं आपको बहुत शोर्ट पर बताना चाहूंगा कि मैंसे पढ़ना चाह रहा हूँ किना पढ़ू कि मैं कुछ तीनो चैप्टर में से थोड़ा-थोड़ा आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ और परमेशर हमें यहाँ पर हमें सावधान पहला जो वर्ड है वो है सावधान रहो और परमेशर हमें हमसे चाहते हैं कि हम सावधान रहें क्योंकि हमारा जो मन है वो हमें अपने मन में हम बहुत से बातों को सोच लेते हैं और हम बहुत से बातों में खो जाते हैं और क्योंकि हम यह संसार हैं वो हमें इस बात को भूला देने के लिए बहुत ही जादा हमें ऐसा हमें बना देता है कि हम उन सब बातों को जो परमेशन ने कही है या परमेशन ने हमें बचनों के दौरा में बोला है हम Бूला दे और हमें बहुत से ऐसी चिंताओं में डाल आ जाते हैं लिगन उन खास बातों को जो प्रभीश्य मसिले में खास कही हो या हमें खास आगयादी है हम भूल जाते हैं और यहां ही पर हम पढ़ते हैं कि जब हम अगर हम अगर ऐसा हम अपने जीवन में करते हैं तो हम अचानक से किसी बड़ी बुस्रीबत में और फंदे में पढ़ सकते हैं। इश्यमसी का सेकेंड कमिंग हैं। उसका प्रभुश्यमसी आना है। लेकिन उस दिन को कोई नहीं जानता है। लेकिन फिर भी से हम कहीं ने कहीं इस बात से निश्चिंद हो गए हैं कि प्रभुश्यमसी आएगा पर कब आएगा नहीं मालूम हैं तो चलो हम आराम कर लेते है या हमारे चीवरे बहुत से अलग-अलग बातों से जो मैंने आपको अभी कुछ देर पहले कही है, वो आपके जीवन की चिंताएं हो सकती है, वो आपके मन में बहुत से ऐसी बातों का आना हो सकता, या खुमार या घमन या जो भी हो, जिससे हम इस बात को भूल जाएं कि हमा इसलिए जाकते हो और हर समय प्रात्ना करते रहो हमें परप्रभीश्य वसी ने साफ और सेम तीनों दो और अध्याओं में जो मैंने आपको पहले बताया है उसमें भी सेम चीज़ कही गई है जाकते रहो और प्रात्ना करते रहो और जब हम देखते हैं कि जब मती में उस दिन के बारे में ऐसा लिखा है कि उस दिन और उस गड़ी को कोई नहीं जानता कि वो कब आएगा और वहाँ पर उधारन के रूप में नू का उधारन गया है हम में से हर एक जानता है पुराने ओल्ड टेस्टिमेंस में कि नू को जब प्रभी परमेश्व ने वर्ड दिया तो उसके पूरा होने में कितना समय था और लोगों ने ये सोचा कि शायद जल नहीं आएगा या नू के उपर लोग हसने लगे कि क्या तु इतना बड़ा बनाता है और जहां जितना पानी नहीं था और ऐसा लोग हसने लगे और उस दिन के पहले भी लोग जो थे वो वो पने भोग विलास में और पाप में पढ़े हुए लोग थे उन्होंने इस बात के चिंता नहीं करी कि कब प्रलय आ जाएगा और प्रलय आ गया और वो सब न प्रलय प्रलय आ जिए लोग जाएगा और शुने एक नए जीवन को नए सुस्टी को अपने साथ पानी में रखा जैसा परमेशर ने उसे आग्या दी थी कि सारे जिवज़न्तों को अपने पास उस नाव में रख ले वैसे ही हम जब मरकुस में पढ़ते हैं तो मरकुस में हम पाते हैं कि परमेशर हमें प्रभीशमसी हमें इस बात को बता रहा है और इसमें जो धारन दिया गया है वो इस बात को बता रहा है कि हमें जो हमारा परमेशर हमारा प्रभीशमसी है वो हमें एक हमें दास की तरह हमें अधिकार दे और द्वारपाल को सचेत करके गया है कि तुम जाकते रहो और उसकी रखवाली करो और ऐसा कोई भी घड़ी आ सकती है कि जब उसका मालिक है वो उस जगह में उस घर में वापस आ सकता है और क्या ये अच्छा होगा कि जब वो आए तो वो उसके द्वारपाल को और उसके दा नहीं चाहते हैं कि उनकी संतान, उनके बच्चे, इसा करें, वो चाहते हैं कि हम परमेशर के लिए चाहते रहें, हम उनसके लिए निरंतर प्रातना करते हैं, और एक सबसे बड़ा और आख्री उधारण में आपको देता हूँ, जो लुका में हैं, जो हम देखते हैं कि ईश्यमसी जब इस प्रित्री में था, तो उसने कैसे अ मंदिर में उपदेश किया करता था, और रात को जैतुन नामक पहार में जाकर वो प्रातना किया करता था, फिर बहुत करके वो उड़ जाया करता था, और फिर मंदिर में जाकर वो उपदेश किया करता था, यहां पर परमेशर ने इश्यमसी ने अपने जीवन से इस बात क वो हमें सिखाया है कि हमें हमेशा जाते रहना है और हमेशा हमें प्रात्ना करते हैं। सिर्फ इस बात पर वैकीन कर लें कि हम इशुमसी ने हमारे लिए सब कुछ कर दिया है, अब हमें कुछ करने की जुरत नहीं है, तो यहाँ पर यह वचर हमें इस बात को बताता है कि हमें अब जागना है, हमें प्रातना करना है, और यहाँ पर मैं आपके लिए पढ़ देता ह और हमारा जब पिता आएगा तो हमें हमें हम उसके सामने खड़े रह सके परियों क्या हम अपने जीवन में अपने सब बातों से परमेश्वर के सामने खड़े रहने योग्य हैं क्या हम अपने जीवन में अपने जीवन में हम जो भी कर रहे हैं जो भी हम अपने काम अपना का पएसे कमाने के लिए कोई भी हूँ, कोई भी बिजनस हूँ, कोई भी वेबसाय हो, कोई भी आप ज़ौब करते हूँ, कुछ भी करते हूँ, क्या हम ने अपने जीवन में इस बात को समझा है कि हाँ जो हम कर रहे हैं वो परमेशर को भाएगा, या परमेशर हम इस बात को कहीं ने कहीं इस बात को जुकला रहे हैं या इस बात से हम दूर भाग रहे हैं कि परमेशर तो हमसे ये चाहता है लेकिन हम कुछ और कर रहे हैं तो अगर ये बात आपके आज मन में है कि हम परमेशर के, हम प्रभीश मसी की अनुसार और जरसा कि मैंने आप सको बताया है, जो वर्स हमने अभी अपनी, जिस पर हमने मनन किया है, कहीं आप इन बातों से, आप इन बातों में तो नहीं हो, कहीं आप इन बातों के, इन लोगों के जैसे तो नहीं हो, जो नू के समय रहे हैं हमें प्रियो सोते नहीं है हमको सूना नहीं है हमें परमेशर के लिए जगना है हमें इस बात को समझना है कि हमारा जो प्रभीश्यू है वो हमें इस बात को कह रहा है कि हमें इस समय में जगना है और हमें प्राथना करना है आईए हम प्रियो आज से हम कुछ बातों को सीखते हैं और आज से हम कुछ बातों को अपने जीवन में implementation करते हैं कि हम आज से अपने जीवन में एक समय प्राथना करेंगे और हम अपने जीवन में उस एक आप एक समय को निश्चित करें जिससे आप एक अच्छा समय प्राथना करें मैं इस बात पर निश्चित हूँ कि जब हम प्राथना करेंगे तो सिर्फ और सिर्फ हमारी परिशानी नहीं हमारे जिन की परिशानी नहीं परन्तु प्रभी शुमसी हमें उन बातों को बताएंगे जो प्रमेश्र चाहता है और जब हमारी हम प्रातना करेंगे तो हम इस बात को जानेंगे कि प्रमेश्र हमें कुछ बातों के लिए प्रातना करवारा और आपको जब आप प्रातना करने बैठोगे तो आपको सोचने जुरत नहीं हम किस विश्य में प्रातना करें आपको आपको आपके प्रातना का विश्य मिलता रहेगा तो यो आज हम एक बात को समझें कि परमेश्य प्रभीश्य मसीश हम से चाहते हैं कि हम अपने जियों में प्रातना करना सिखें और हम एक ऐसे समय को चुनते हैं जो हमारे लिए suitable होता है और हम जिसमें easily available हो जाए आज मैं आपको इस बात को से encourage करना चाहता हूँ कि आज हम एक ऐसे समय को हम निश्चिन करे जिसमें हम ये बोल सकते हैं कि हम अपने जीवन में हम जाग रहे हैं और हम रातना कर रहे हैं हमारा यहां पर जो बचन बताता है कि जागते रहो जागते रहो मतलब एक ऐसा समय जहां हमारे को सोना है लेकिन हम जगें हैं और हम क्या कर रहे हैं हम प्रातना कर रहे हैं प्रियो मिराज का विशय यही है कि हम वो जागना है और प्रातना करना है और यह बात को मैं कहते हुए आज खतम करता हूँ, इस बात को कहते हुए खतम करता हूँ, कि हमें अपने जीवन में जागना है, आप इसके पहले कैसी भी जी रहे थे, आपके जीवने बहुत आशीश है, बहुत अच्छी बात है, आपके जीवने हर एक सुक है, बहुत अच् जाएगा तो मसे यही चाहता है चाहता है कि हम जागे और प्रात्ना करे और कई बर हम हमें लगता है कि हम लोगों के लिए सिर्फ प्रात्ना करना सिर्फ हम यहां पर सिर्फ प्रात्ना कर रहे हैं और काफी है लेकिन हमें ऐसे समय को निश्चित अपने जीवन में ऐसे समय को निश्चिंत करना है जिसे हम प्रमिशर के साथ बने रहे और प्रभीश मसी ने भी ऐसा ही हमें एक उधारन के रूप में अपने जीवन को दिया है कि हम उसके जैसे बने हम कई बार कहते हैं कि हमें उसके जैसे बनना है लेकिन हम उसके जैसे बनने के लिए कुछ प्रयास नहीं करते हैं पर आज हम इस बात को समझें कि हमें उसके जैसे बनने के लिए हमें अपने जीवन में प्रयास करना है हमें हमें अपने जीवन में उस बात को करने के लिए जो परमेश्व चाहता है हम करें और हम जागें और प्रात्ना करें आई हम प्रात्ना करें धन्यवाद पिता परमेश्र मेरे प् वच्छन हमें इस बात को कहता है Robo कि हमको जागना है, हमें प्रात्ना करना है, हो सकता है Robo कि ये प्रात्ना ये जागना Mr.P име क्डार अपने अपने लिए ना हो मेरे Robo के लिए जीना सिखे Mrzeakesht soc Big Laod Under 시vkin मेरे पिता कि हम तेरे अनुसार चले मेरे पिता हम तेरे अनुसार पिता परमेश्य प्रभू आपनी जीवन में बढ़े मेरे पिता प्रभू जैसा तु चाहाता है मेरे पिता जैसा तुने चाहा मेरे पिता प्रभू हमारे जीवन में ऐसा होने पाए मेरे पिता प्रभू हम प करेंगी पिता इस बात को हम जानते हैं पिता पर मेरे पिता पर्मेश्य पर ुबू और इसा ना हो मेरे पिता कि इस वचंग को सुनने वाला या इस बात को जानने वाल indirect men are इस आने तक मेरे पिता पर फॉफ ऐ यौ। नएक को जानता है harmony आ प्रबू प्रबू इस वचन को जानते हुए पिता परमेशर और अपने जीवन के प्रबू इन बातों को बदले देता और प्रबू तेरे रूसार चले मेरे प्रबू और अपने समय में मेरे पिता परमेशर प्रबू जब तू आता है मेरे पिता प्रबू हम तेरे सम्मुक ख को तुझे देंगे पिता हम तेरे साथ बैठेंगे पिता हम तेरे सम्मुख बैठेंगे पिता जो तू बोलेगा पिता हम प्रातना करेंगे पिता जिन वश्यों को तू देगा प्रभू हम उसके लिए प्रातना करेंगे पिता हम प्रभू हम तेरे जैसे बनेंगे मेरे पिता और क्या मांगता हूँ इस बिंटी को प्रभीश मस्थी की पैर मुदू नाम से मांगता हूँ आमिन सभी को प्रेज दे लौर्ड जै मसीगी